नमस्कार, क्रांती ओरेसा में आपका स्वागत है। एक बार की बात है एक जंगल में एक जील थी, जो खुनी जील के नाम से प्रसिद्थ थी। शाम के बाद कोई भी उस जील में पानी पिने के लिए जाता तो वापस नहीं आता था। एक दिन चुन्नु हिरन उस जंगल में रहने के लिए आया। उसकी मुलाकात जंगल में जगू बंदर से हुई। जगू बंदर ने चुन्नु हिरन को जंगल के बारे में सब बताया लेकिन उस जील के बारे में बताना भूल गया। जगू बंदर ने दूसरे दिन चुन्नु चुन्नू हिरन को जंगल के सभी जानवरों से मिलाया। जंगल में चुन्नू हिरन का सबसे अच्छा दोस्त एक चीकू खरगोश बन गया। चुन्नू हिरन को जब ही प्यास लगती थी तो वह उस चील में पानी पिने जाता था। वह शाम को भी उसमें पानी पिने जाता था एक शाम को वह उस चील में पानी पिने गया तो उसने उसमें बड़ी तेजी से अपनी और आता हुआ एक मगरमच देख लिया जिसे देखकर वह बड़ी तेजी से जंगल की तरफ भागने लगा रास्ते में उसको जगू बंदर मिल गया जगू ने चुन्नू हिरन से एकनी तेज भागने का कारण पूछा चुन्नू हिरन ने उसको सारी बात बताई जगू बंदर ने कहा कि मैं तुमको बताना भूल गया था कि वह एक खुनी जील है जिसमें जो भी शाम के बाद जाता है वह वापिस नहीं आता लेकिन उस जील में मगरमच क्या कर रहा है उसे तो हमने कभी नहीं देखा इसका मतलब वह मगरमच ही सभी जानवरों को खाता है जो भी शाम के बाद उस जील में पानी पिने जाता है अगले दिन जग्गू बंदर जंगल के सभी जानवरों को ले जाकर उस चील में गया मगरमच सभी जानवरों को आता देख कर छुप गया लेकिन मगरमच की पीठ अभी भी पानी से ओपर दिखाए दे रही थी सभी जानवरों ने कहा कि यह पानी के बाहर जो चीज दिखाए दे रही है वह मगरमच है यह सुनकर मगरमच कुछ नहीं बोला चीकू खरगोश ने दिमाग लगाया और बोला नहीं यह तो पत्थर है लेकिन हम तभी मानेगे जब यह खुद बताएंगा यह सुनकर मगरमच बोला कि मैं एक पत्थर हूँ इससे सभी जानवरों को पता लग गया कि यह एक मगरमच है चीकू खरगोश ने मगरमच को कहा कि तुम इतना भी नहीं जानते कि पत्थर बोला नहीं करते इसके बाद सभी जानवरों ने मिलकर उस मगरमच को उस जील से भगा दिया और खुशी-खुशी रहने लगे नेतिक शिक्षा इस कहानी से हमें यह सीक मिलती है कि यदि हम किसी भी मुसीबत का सामना बिना घबराय मिलकर करते है तो उससे चुटकारा पा सकते है